हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग ड्राइवन पुल्ली का RPM और ड्राइवन पुल्ली का साइज किस तरह से निकालते हैं उसके बारे में जानेंगे। अगर आपको ड्राइवन पुल्ली को अपने ही हिसाब के RPM में चलाना है तो कौन सा साइज का पुल्ली लगेगा उसके बारे में भी जानेंगे। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। सबसे पहले दो पुल्ली के बारे में समझ लेते हैं। ये होता है ड्राइविंग पुल्ली जो कि मोटर में इंस्टॉल होता है, और एक ड्राइवन पुल्ली होता है जो कि इक्विपमेंट में हम लोग को लगाना पड़ता है। इससे पहले मैंने स्पीड कैलकुलेशन का वीडियो अपलोड किया है, बट फिर भी मैं थोड़ा सा इस पर समझा देता हूँ। साथ ही जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि सोचिए अगर ड्राइवन पुल्ली को आपको अपने खुद के हिसाब के RPM में चलाना है, सोचिए इसको आपको 300 RPM में चलाना है, इसको 200 RPM, RPM में चलाना है, 100 के RPM में चलाना है, तो कितना इंच का यहाँ पे आपको पुल्ली लगाना पड़ेगा, ये किस तरह से पता करें, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। बाकी पुल्ली स्पीड के बारे में मैंने बताया था, फिर भी मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। पुल्ली का अगर आपको ड्राइवन पुल्ली का RPM निकालना है तो आपको तीन चीज़ का सबसे पहले मेजरमेंट लेना होगा। पहला, आपको ड्राइविंग पुल्ली का RPM पता होना चाहिए। दूसरा, डी वन जो ड्राइविंग पुल्ली है जो मोटर में इंस्टॉल होगा उसका डायमेंशन पता होना चाहिए। और डी टू मतलब ड्राइवन पुल्ली का भी आपको डायमेंशन पता होना चाहिए। अगर ये कहीं पे इंस्टॉल है, सोचिए किसी इक्विपमेंट में ड्राइवन पुल्ली इंस्टॉल है, ड्राइविंग पुल्ली भी इंस्टॉल है, तो आप उसका डायमेंशन मेजर कर सकते हैं मेजरमेंट टेप से और उसका ड्राइवन पुल्ली का RPM को निकाल सकते हैं। किस तरह से मैं बता देता हूँ, ये इसका फॉर्मूला है। मैं और एक दूसरा फॉर्मूला बताया था, ये थोड़ा इजी फॉर्मूला मैं बता देता हूँ। हम लोग को भी क्या निकालना है, डी टू का RPM निकालना है। डी टू, डी टू क्या है, ड्राइवन पुल्ली है। तो हम लोग को सबसे पहले क्या करना है, डी वन का RPM, डी वन का RPM कितना है, चौदह सौ RPM है, यहाँ चौदह सौ RPM है। गुना क्या कर देना है यहाँ पे देखिए, डी वन क्या करना है, डी वन, डी वन कितना है, आठ इंच है। भागा कर देना है हम लोग को डी टू, डी टू कितना है, सिक्सटीन है दोस्तों। तो अभी आप लोगों को क्या करना है, यहाँ देखिए डी वन का कितना था RPM, चौदह सौ RPM था, इसको मैंने कॉपी कर लिया। डी वन आठ इंच था, मेजर कर लिया था, डी टू सिक्सटीन इंच था, इसको भी लिख दिया। जब हम लोग ये दोनों को गुना करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू हंड्रेड भागा सिक्सटीन, यहाँ पे दिख रहा है आप लोगों को ग्यारह हज़ार दो सौ भागा सिक्सटीन हो गया। तो इसको जब आप करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन हंड्रेड RPM. जो डी टू का RPM है, अगर डी वन का डायमेंशन पुल्ली का एट इंच है, RPM चौदह सौ है और डी टू का सिक्सटीन है, तो वो सात सौ RPM में घूम रहा है, इसका RPM सात सौ है। अब ये तो आप लोगों को पता चल गया कि speed किस तरह से निकालना है। अभी आपको अगर बोला जाए कि ड्राइवन पुल्ली को दो सौ RPM में घुमाना है, दो सौ RPM में घुमाना है तो किस तरह से घुमाइएगा। अगर आप लोगों को बोला जाए कि ड्राइवन पुल्ली को दो सौ के जगह तीन सौ RPM में घुमाना है तो आप किस तरह से घुमाइएगा, इसके बारे में जानना आप लोगों को बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो ये खुद से कैलकुलेट करके आप पुल्ली का डायमेंशन निकाल सकते हैं कि कौन सा पुल्ली यहाँ पे लगेगा। तो इसका फॉर्मूला क्या है, अभी हम लोग को डी टू का साइज निकालना है। RPM खुद से आप लोगों को दिया गया कि चार सौ RPM में घुमाना है, सोचिए ड्राइवन पुल्ली को। तो इसका फॉर्मूला है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, डी वन का RPM कितना है, RPM कितना है ये आपको पता होना चाहिए, गुना डी वन का साइज कितना है, पुल्ली का साइज ये आप लोगों को पता होना चाहिए, भागा कर देना है डी टू का RPM, डी टू का RPM. ये RPM कहाँ से मिलेगा, ये RPM हो सकता है इंडस्ट्रियल एरिया में आपको दिया जाए कि इसको हमको चार सौ RPM में घुमाना है, आप यहाँ पे कितने साइज का पुल्ली इंस्टॉल करोगे। तो ये आपने सोच लिया कि इसको अभी चार सौ के RPM में घुमाना है आपको, तो कौन से साइज का पुल्ली लगेगा ये हम लोग को निकालना है। तो डी वन का RPM कितना है यहाँ पे, चौदह सौ RPM है, गुना कर देना क्या है डी वन, डी वन मतलब पुल्ली का साइज, ड्राइवन पुल्ली का साइज कितना है यहाँ पे एट इंच है, भागा कर देना है RPM. अभी हम लोग को इसको चार सौ RPM में घुमाना है, तो भागा कर देंगे हम लोग चार सौ के साथ। अब जब इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे, अभी हम लोग इसको कैलकुलेट करके देख लेते हैं। हम लोगों ने फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ पे सारा फिलअप कर दिया है। डी वन का RPM चौदह सौ था, डी वन का डायमेंशन आठ इंच था और RPM हम लोगों ने खुद से यहाँ पे लिखा है कि हम लोग को इसको ड्राइवन पुल्ली को चार सौ RPM में घुमाना है। अब हम लोग इसको कैलकुलेट करके देख लेते हैं, चौदह सौ गुना एट भागा चार सौ, यहाँ पे देखिए आंसर आ गया ट्वेंटी एट इंच। तो जो ड्राइवन पुल्ली का साइज हम लोग को लगाना है वो ट्वेंटी एट इंच का लगाना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए सात सौ RPM में घूम रहा था, तो कितना इंच का यहाँ पे लगा हुआ था, सिक्सटीन इंच का लगा हुआ था सात सौ RPM के लिए। हम लोगों ने यहाँ पे खुद से डिसाइड किया कि हम लोग को अभी ड्राइवन पुल्ली को चार सौ RPM में घुमाना है, तो ये वाले फॉर्मूले में हम लोगों ने डी वन का RPM को लिखा, डी वन का डायमेंशन को लिखा और भागा कर दिया जितने भी RPM में हम लोग को घुमाना था ड्राइवन पुल्ली को। ड्राइवन पुल्ली कौन सा होता है? जो इक्विपमेंट का पुल्ली होता है, ड्राइविंग पुल्ली जो कि मोटर में इंस्टॉल होता है। हम लोग को इक्विपमेंट को 400 के RPM में घुमाना था तो हम लोगों ने भागा 400 कर दिया, तो 28 इंच का यहाँ पे हम लोग को पुल्ली लगाना पड़ेगा। सो दोस्तों ड्राइवन पुल्ली का जो साइज रहेगा वो 28 इंच का रहेगा। तो इस तरह से आप आसानी से पता कर सकते हैं। अगर दोनों पुल्ली लगा हुआ है, ड्राइवन पुल्ली का स्पीड निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला है। आपको क्या करना है, डी वन का RPM लेना है, डी वन का डायमेंशन लेना है, गुना कर देना है और भागा कर देना है, जो ड्राइवन पुल्ली का साइज रहेगा उससे आप लोगों को RPM पता चल जाएगा अगर दोनों इंस्टॉल है। अगर खुद से आपको ड्राइवन पुल्ली को कितने RPM में घुमाना है अगर डिसाइड करना है, इसको आप 300 RPM में भी घुमा सकते हो, 400 RPM में भी घुमा सकते हो, जितना उस इक्विपमेंट में चाहिए उतने RPM में आप अपने हिसाब से घुमा सकते हो। ये वाले फॉर्मूले में आप लोगों को कैलकुलेट कर लेना है, इससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन सा डायमेंशन का आपको इस जगह पे पुल्ली लगाना है, ड्राइवन पुल्ली कौन सा इंस्टॉल करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। स्पीड का तो मैंने पहले भी बता चुका था, बट ये वाला फॉर्मूला आप लोगों को मैं अभी बता रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, ये आगे चलकर काम आएगा। जब भी आप इंडस्ट्रियल एरिया में जाओगे तब आपको बताया जाएगा कि इस इक्विपमेंट को 300 के RPM में घुमाना है, इसमें कौन सा पुल्ली इंस्टॉल होगा वो आप बताइए, तब ये वाला फॉर्मूला आपको काम आएगा दोस्तों। आपको ये वाला पुल्ली मिल जाएगा, आप मेजर कर सकते हैं या इसको भी अपने हिसाब से आप मंगा सकते हैं और ये वाले फॉर्मूले में कैलकुलेट कीजिएगा तो ड्राइवन पुल्ली का साइज आप लोगों को पता चल जाएगा और इसी फॉर्मूले से आप लोग आसानी से ड्राइवन पुल्ली को मंगा सकते हैं दोस्तों, ऑर्डर कर सकते हैं। फॉर्मूला कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल में नए थे तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।